हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, जहाँ भी होंगे स्वस्थ और मस्त होंगे। गुड मॉर्निंग गाइज, अभी सुबह के साढ़े पाँच बज रहा है और मेरे घर के सारे काम ख़त्म हो गया है, झाड़ू पोछा जो क्लीनिंग वाले काम है, और मैं आ गई हूँ बाथरूम में नहाने, क्योंकि आज मैं साढ़े चार बजे जगी हुई थी गाइज। तो फिर मैं झाड़ू पोछा कर ली हूँ और अभी दोनों बच्चे सोए हुए थे, पतिदेव सोए हुए थे, तो फिर मैं आ गई थी नहा धोआ के। फिर मैं रेडी हो जाऊँगी गाइज, क्योंकि नवरात्रि चल रहा है ना। मैं कोशिश यही कर रही हूँ कि नौ दिन पहले मॉर्निंग में उठकर पूजा कर लूँगी, उसके बाद में ही बाकी के काम करूँगी। झाड़ू पोछे वाले काम तो मैं कर लेती हूँ, थोड़ा क्लीनिंग वाला काम कर लेती हूँ, उसके बाद मैं पूजा कर लेती हूँ गाइज। तो यहाँ पर मैं रेडी होने आ गई थी बेडरूम में और पतिदेव दोनों बच्चे सोए हुए थे, तो यहाँ पर मैं रेडी हो गई थी गाइज। तब मुझे याद आया कि मुझे पैर कलर करना है, तो फिर मैं इधर छत साइड में आ गई थी पैर कलर करने। और अंदर रूम के तरफ मैं पैर कलर इसलिए नहीं करती हूँ ना गाइस कि थोड़ा भी गिर जाता है ना तो बहुत ख़राब दिखता है टालिस पर, तो फिर मैं छत साइड में आ जाती हूँ कलर करने। और अभी सिया और अंश दोनों को जगा भी दी थी, तो वो दोनों बरस उरस कर लेंगे, तब तक मैं अपना पूजा पाठ करूँगी। और ये बर्तन मैं ना गाइस रात में ही धो के रख देती हूँ। एक सिस्टर का कमेंट था कि दीदी आप नहा धोआ के बर्तन क्यों धोती हैं, पूजा के पहले ही धो लिया कीजिए। तो फिर मैं जब शाम के नहाती हूँ ना, जैसे हस्बैंड जी के नवरात्र का खाना बनाना होता है, एक टाइम वो खाना खाते हैं, दिन भर फलाहार करते हैं, फिर शाम में वो खाना खाते हैं शुद्ध। तो मैं उनके लिए जब खाना बनाने जाती हूँ ना नहा के, उससे पहले मैं पूजा वाला बर्तन धो लेती हूँ और शाम के जोत जला लेती हूँ, फिर मैं जाती हूँ उनके लिए खाना बनाने गाइज। तो यहाँ पर मैं अपने सूरज भगवान के जल दे लेती हूँ, तुलसी मैया के जल दूँगी, फिर मैं अंदर जाऊँगी पूजा करने गाइज। और मेरा सुबह मॉर्निंग में जूठा बर्तन नहीं रहता है, बिल्कुल थोड़ा बहुत मतलब सर्फ डालकर इसी तरह से धो लेती हूँ, क्योंकि रात में धो के रख देती हूँ, फिर भी मॉर्निंग में उठती हूँ तो एक बार धो लेती हूँ गाइज। और तो यहाँ पर मैं तुलसी मैया की पूजा कर लेती हूँ। और दोनों बच्चे मेरे जग गए ना, तो वो लोग भी हाला कर रहे थे कि मम्मी नाश्ता दे दो, तो मैं बोली अच्छा ठीक है, ब्रश करके थोड़ा देर पढ़ाई करो, मैं आ रही हूँ पूजा करके, तो फिर नाश्ता दूँगी। तो यहाँ पर भगवान जी के पूजा करने आ गई हूँ गाइज, और मेरा पूजा पाठ सब कंप्लीट हो गया था। उसके बाद मैं आ गई हूँ किचन में। अभी टाइम साढ़े छः बज रहा था गाइज, तो ये मलाई निकाल लेती हूँ दूध से, फिर गुनगुना। ये दोनों जग गए हैं और दोनों आज संडे है तो घर ही पर हैं, पतिदेव भी घर पर हैं, तो पतिदेव को तो उपवास चलता है, बाकी बच्चे तो नाश्ता करेंगे। साढ़े छः के लगभग हो गया था, तो फिर मैं सोची चलो ये लोग को पोहा और दूध दे देती हूँ, तो आज ये लोग पोहे और दूध के नाश्ता कर लेंगे। और उसके बाद मैं ये लोग को पोहा दूध दे के जल्दी ही खाना बना दूँगी, तो ये लोग खाना भी खा लेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पोहा दी हूँ और दूध को थोड़ा सा गुनगुना कर लेती हूँ। उसके बाद मैं ये दोनों को थोड़ा थोड़ा डाल कर चीनी दे दूँगी, तो ये खा लेंगे दूध और चूड़ा। हम लोग बिहार में पोहे के चूड़ा बोलते हैं। तो ये लोग दोनों आ गए हैं किचन में गए, तो दोनों को निकाल के मैं दे देती हूँ। और अंश बोल रहा था कि मम्मी तुम खिला दो, तो मैं बोली नहीं तुम पहले खाओ, मैं जल्दी से खाना भी बना लेती हूँ।
और उसके बाद खाना वाना बनाकर गैस वैस पोंछना पड़ता है गाइस, क्योंकि पतिदेव के फिर फली वली खाना उखाना भूनूंगी ना, जो फलाहार की हैं ऐसे तो अभी वो सोए हुए थे। तो ये दोनों को चूरा और दूध दे दी, उसके बाद मैं अपने लिए गर्म पानी की गाइस। और अभी मैं एक तरफ चाय भी चढ़ा दी हूँ कि चाय मेरा पकते रहेगा, तब तक मैं अपना गर्म पानी भी पी लूँगी, बाकी के काम भी निपटाऊँगी गाइस। क्योंकि अभी मॉर्निंग में पूजा पाठ करते हैं ना तो थोड़ा मतलब हड़बड़ गड़बड़ हो जाता है और पूजा पाठ करने में काफ़ी टाइम भी लग जाता है गाइज, क्योंकि पाठ उठ करना होता है ना तो काफ़ी टाइम लग जाता है। दुर्गा उर्गा चालीसा मैं पढ़ती हूँ। जैसे कलश तो मैं गाइज नहीं रखी हूँ, कलश जब रख लेते हैं ना तो फिर क्या होता है ना कि घर से बाहर हम नहीं जा सकते, घर के अंदर ही रहेंगे क्योंकि गेट ताला वुला नहीं बंद होता है। हमको बच्चे स्कूल लेने जाना है, डेली ही बाहर जाना है, इसलिए मैं कलश नहीं रखी हूँ। और यहाँ पर मैं ना गाइस जीरा को रोस्ट की, थोड़ा सा रोस्ट करके जीरा, फिर इसके बाद इसको पाउडर बनाऊंगी। और ये चीनी मंगाई थी, व्रत वाली चीनी है, ऐसे नर जो डेली यूज वाली चीनी है ना वो घर में था, फिर भी मैं सिया को पैसा दे के एक के जी चीनी मंगा ली थी कि उनके पापा कभी कभी शरबत उरबत पीते हैं तो उनके लिए। तो यहाँ पर गाइज मैं यहाँ पर जीरा का पाउडर बना लेती हूँ। तो मेरा ये जीरा का पाउडर बन के रेडी हो गया है। तो और ये लौकी है जिसका मैं छिलका उतार ली हूँ और आधा लौकी ली हूँ गाइज, आधा रख दी हूँ। तो इस लौकी को मैं दाल में डाल के लौकी और दाल बनाऊँगी। तो यहाँ पर दाल को अच्छे से धो ली थी, उसके बाद हल्दी डाली हूँ, सेना नमक डाली हूँ गाइज, और ये थोड़ा सा जीरा पाउडर डाली हूँ। और अभी ना मैं डेली में भी सेना नमक ही यूज कर रही हूँ गाइज, क्योंकि पूरा किचन से जो नॉर्मल वाले नमक वमक था सब हटा दी हूँ, लहसुन प्याज सब हटा के साइड में रख दी हूँ। अभी के ये पूरे नौ दिन सेना नमक वाले ही खाना हम लोग भी खाते हैं। तो ये चावल था जिसको मैं एक डेढ़ घंटा पहले जब सुबह उठी थी ना तभी भिगो दी थी, और तीन चार मिर्चा डाल के उसको पीस ली हूँ और इसमें नमक डाली हूँ, हल्दी डाली हूँ और जीरा पाउडर जो भुनी थी ना गाइस इसको भी डाल दी हूँ। और दाल मेरा बन रहा है तो इधर मैं आलू और लौकी की पकौड़ी भी बना लूँगी गाइज। तो ये देख सकते हैं मेरा आलू और लौकी को मैं गोल गोल साइज़ में कट कर ली हूँ। और यहाँ पर ना मेरा तेल गरम हो गया था, ये मूंगफली वाला तेल है, तो मैं इसमें अपना पकौड़ी डाल दी हूँ। और डेली में ही मतलब गाइज मैं मूंगफली वाले ही तेल यूज कर रही हूँ। और यहाँ पर मेरा दाल बन गया है तो इसमें तड़का लगा दी हूँ और मेरा दाल में तड़का लग गया है तो फिर मैं उसी कुकर में चावल भी चढ़ाऊँगी। इधर एक साइड में पकौड़ी भी बन जाएगा। तो आज दोपहर के खाने में हो जाएगा दाल चावल और आलू और लौकी की पकौड़ी। तो यही हम सब खा लेंगे गाइज। और अभी मूंगफली वाले ही तेल यूज कर रही हूँ क्योंकि पतिदेव एक के जी तेल लाए थे और एक के जी में सिया को पैसा दे के मंगा ली थी, तो दो के जी तेल है तो इतना में तो नवरात्रि निकल जाएगा। और सेना नमक वाले ही खाना बनता है मेरे घर में।
आज के खाने में गाइज यही है, लौकी वाली दाल और चावल और पकौड़ी। मैं थोड़ा सा नमक भी ले ली हूँ, ये मेरा खाना है। और गाइज ना आजकल कई बार नहाना धोना पड़ जाता है और तो बच्चे के भी थोड़ा छोटा वाला का मेरा तबीयत भी आज डाउन है, तो मैं कई बार नहा धोआ रही हूँ क्योंकि उल्टी उल्टी कर दिया था, उसके लिए मुझे नहाना पड़ा। साफ़ की उसके बाद फिर मैं नहाई। और यहाँ पर मैं बर्तन वर्तन धो लेती हूँ। गाइज यहाँ अंश बैठा हुआ है, इसका काफ़ी तबीयत ख़राब हुआ है, देखिए उल्टी करके रखा है। और एक बार मैं साफ़ करके नहाई, फिर ये उल्टी कर दिया है। जैसे ये दाल चावल खाया और ये उल्टी करना चालू कर दिया, क्योंकि कल रात से ही इसका सर्दी जुकाम हुआ है। हम लोग दवा दिए हैं। आज तो हस्बैंड जी घर पर ही हैं क्योंकि संडे है ना, तो फिर इसको ले जाके दिखा देंगे डॉक्टर को और दवा ले आ देंगे। ऐसे हम घर में बुखार के, सर्दी के, जुकाम के सब दवा रखते हैं। तो अभी मैं डोलो इसको दी हूँ गाइज, क्योंकि इसके काफ़ी फीवर भी है। और असिया और अंश दोनों ने मतलब बदमाशी कर रहे थे, तो मैं दोनों को डांट के भी थोड़ा देर बैठाई हूँ कि पढ़ाई कर लो। अंश नहीं भी करेगा तभी चलेगा, बाकी सिया को मैं बोली कि तुम भी पढ़ाई कर लो। तो अभी मैं ये दोनों को आप लोगों को बैक कैमरे से दिखाती हूँ, क्योंकि दोनों को ना ना डांटो ना तो दोनों इतना हाला करते हैं ना गाइज। आज संडे भी हैं और पतिदेव भी घर पे और ये लोग परेशान कर रखे थे, तो फिर मैं इस दो को दोनों को डांट के बैठाई हूँ पढ़ने के लिए। तो अंश तो पढ़ाई नहीं कर रहा है क्योंकि काफ़ी इसकी तबीयत डाउन हो गई है। और यहाँ पर सिया को मैं डांटी हूँ कि तुम अपना ट्यूशन वाले होमवर्क कर लो, तो वो ट्यूशन वाले होमवर्क कर रही है। और मेरा भी काफ़ी आज सर दर्द हो रहा है, पता नहीं क्यों। इस वीडियो के एंड कर लेती हूँ गाइज। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव दीजिएगा। मैं मिलूँगी नेक्स्ट।